गुड मॉर्निंग थर्ड क्लास बेटा, मैंने आप लोगों को लाइव क्लास के टाइम पर पार्ट नौ पढ़ाया था हिंदी रीडर में। पार्ट था हमारा हमारा राष्ट्र ध्वज। तो इसमें हमने अपने नेशनल फ्लैग के बारे में बहुत सी बातें जानी थी कि इसमें कितने रंग होते हैं, इन रंगों का क्या अर्थ होता है, ठीक है? हमें कैसे अपने झंडे का सम्मान करना चाहिए, हमें कहाँ इसे फहराना चाहिए, कहाँ नहीं फहराना चाहिए, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें हमने इसमें पढ़ी थी कि कब हमारे जो हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसको अंगीकृत किया गया था, कब हमें इसका हमें माना गया था कि यही हमारा राष्ट्रीय ध्वज होगा, कहाँ, कैसे हमें इसका सम्मान करना चाहिए, इसमें अशोक चक्र होता है, इसमें चौबीस तिल्लियाँ होती हैं, ये सारी चीज़ें हमने इस चैप्टर में डिस्कस कर ली थी। तो अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस चैप्टर के शब्दार्थ और क्वेश्चन आंसर्स करवा दूँगी, यानी एक्सरसाइज पार्ट जितना भी है, चाहे वो फिलिंग द ब्लैंक्स हो, चाहे वो टिक द करेक्ट आंसर हो, वो सारी चीज़ें मैं आपको इसमें बता दूँगी। तो वो वर्क आप लोगों को अपने नोटबुक में और अपने बुक में कंप्लीट कर लेना है, ठीक है? तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले शब्दार्थ देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए लिख भी दिया है कि अगर आप भूल जाएँ तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि शब्दार्थ भी नोटबुक में करें, ठीक है? तो ये आप देखकर और इसे ज़रूर कीजिएगा। हम इसको डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ क्या क्या लिखा है। फर्स्ट है राष्ट्रीय। राष्ट्रीय मतलब क्या होता है? राष्ट्र का, ठीक है, यानी कि अपने नेशन का। नेक्स्ट है प्रतीक। प्रतीक यानी निशानी। फिर है दर्शाना। दर्शाना मतलब दिखाना। फिर है समर्पण। समर्पण मतलब त्याग। नेक्स्ट है ऊर्जा। ऊर्जा यानी शक्ति। फिर है सावधान मुद्रा यानी कि सीधा खड़े होना। फिर है ध्वज। ध्वज किसको कहते हैं हम? झंडा को कहते हैं। आदर्श यानी कि मूल्य या मान्यताएँ। अंगीकृत यानी कि स्वीकार करना। हमने अपने राष्ट्र, इसको अपना राष्ट्रीय ध्वज स्वीकार कर लिया था, ठीक है। 22 जुलाई को ध्यान रखना, ये जो मैंने आप लोगों को यहाँ पर डेट बताया था 22 जुलाई 1947, इसको ध्यान ज़रूर रखना, ठीक है। फिर है बलिदान यानी आत्मत्याग, समृद्धि यानी संपन्नता और अनिवार्य यानी अत्यावश्यक यानी ज़रूरी, जो बहुत ज़्यादा आवश्यक हो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, ठीक है। तो ये हो गया आपके शब्दार्थ। ये शब्दार्थ आपको अपने नोटबुक में करने भी हैं और इसको लर्न भी करना है, ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं इसके अभ्यास पर। इसमें ये देखो, ये तो ओरल है, ओरल क्वेश्चंस हैं, तो ये आपको नहीं करना है, आपको यहाँ रिटर्न पार्ट से स्टार्ट करना है, ठीक है। इसमें फर्स्ट है, बॉक्स में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी कि हमें फिलिंग द ब्लैंक्स करने कह रहा है और हमें यहाँ पर बॉक्स भी गिवन है। इस बॉक्स में देखो अशोक चक्र, सावधान, तीन, स्वतंत्रता और निजी, ये पांच शब्द दे रखे हैं और इन पांच शब्दों को हमें इस पांच वाक्य में भरना है।
फर्स्ट है, हमारे राष्ट्र ध्वज में डैश रंग है। तो हमने क्या पढ़ा था, हमारे राष्ट्र ध्वज में कितने रंग है? तीन रंग है, इसीलिए हम उसे तिरंगा कहते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तीन। हमारे राष्ट्र ध्वज में तीन रंग है। फिर है, तिरंगा हमारी एकता और डैश का प्रतीक है। तो तिरंगा हमारे एकता और किस चीज़ का प्रतीक है? हमारी स्वतंत्रता का प्रतीक है कि हम लोग स्वतंत्र हैं, हम लोग इंडिपेंडेंट हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, तिरंगे की सफ़ेद पट्टी के बीच में डैश बना है। तो हमने पढ़ा था ना, सफ़ेद पट्टी के बीच में क्या बना हुआ है? अशोक चक्र बना हुआ है। तो हमने यहाँ लिख दिया अशोक चक्र। नेक्स्ट है, डैश कार्यक्रम में, कार्यक्रमों में तिरंगा फहराना मना है। कौन से कार्यक्रमों में तिरंगा फहराना मना है? निजी कार्यक्रमों में, ठीक है। जो हम अपने पर्सनल कोई भी प्रोग्राम करते हैं उसमें तिरंगा फहराना मना है। नेक्स्ट है, तिरंगों का, तिरंगे का सम्मान डैश मुद्रा में खड़े होकर करना चाहिए। तो हमने पढ़ा था कि हमें तिरंगा का सम्मान कैसे करना चाहिए? सावधान मुद्रा में खड़ा होकर करना चाहिए। सावधान मुद्रा का क्या मतलब होता है? सीधा खड़े होना, है ना। सीधा खड़े होकर हमें अपने तिरंगे को सम्मान देना चाहिए। नेक्स्ट है, सही कथन के आगे सही तथा गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाइए, यानी कि ट्रू फॉल्स करना है हमें। तो फर्स्ट देखो, तिरंगा हमारे देश के आदर्शों को दर्शाता है, तो ये बिल्कुल सही बात है, तिरंगा हमारे देश के आदर्शों को बिल्कुल दर्शाता है, तो ये हो गया राइट। नेक्स्ट है, केसरिया रंग शांति का प्रतीक है। तो क्या केसरिया रंग शांति का प्रतीक है? नहीं, ये गलत है। हमने क्या पढ़ा था, केसरिया रंग किस चीज़ का प्रतीक है? केसरिया रंग समर्पण और बलिदान का प्रतीक है, ठीक है। नेक्स्ट है, और शांति का प्रतीक कौन सा, कौन सा कलर होता है? शांति का प्रतीक होता है सफेद रंग, ठीक है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय ध्वज 20 जुलाई 1987 को अंगीकृत किया गया था। ये गलत है, क्योंकि कब किया गया था? 22 जुलाई 1947 को किया गया था। नेक्स्ट है, अशोक चक्र में चौबीस तिलियां हैं, तो ये बिल्कुल सही है, हमने पढ़ा था कि अशोक चक्र में चौबीस तिलियां हैं। फिर है, तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो ये बिल्कुल सही है, हमारे तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई इतनी ही है, थ्री रेशियो टू ही है, तो ये करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आंसर्स। इसमें फर्स्ट पूछा है, तिरंगा हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है? तो हमने इसका आंसर दिया, तिरंगा हमारे लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वो हमारी एकता और स्वतंत्रता का प्रतीक है। नेक्स्ट है, तिरंगे के तीन रंग कौन कौन से हैं? तो हमें पता है तिरंगे के तीन रंग कौन कौन से हैं, केसरिया, सफेद और हरा रंग, ठीक है। तो ये हमने आंसर में लिख दिया। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री तिरंगे को कब और कहाँ फहराते हैं? तो हमने अपने चैप्टर में पढ़ा था कि प्रधानमंत्री 15 अगस्त को लाल किले पर झंडे को फहराते हैं, हमारे तिरंगे को फहराते हैं। और अभी हमारे प्रधानमंत्री कौन है?
हमारे प्रधानमंत्री हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट है, हमें तिरंगे का सम्मान क्यों करना चाहिए? तो हमने आंसर लिखा, हमें तिरंगे का सम्मान इसलिए करना चाहिए क्योंकि वो हमारे राष्ट्र के गौरव का प्रतीक है। ठीक है, ये हमारा प्राउड है और इसलिए हमें अपने तिरंगे को की इज्जत करनी चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए। अगर हम अपने देश के तिरंगे का सम्मान नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा, है ना? हमारे देश का तिरंगा है तो हम उस, हमें उसको सम्मान देना चाहिए। नेक्स्ट है, सही मिलान कीजिए, मैच द फॉलोइंग है। इसमें हमने राष्ट्रीय ध्वज को किससे मिलाया? राष्ट्रीय ध्वज को हमने तिरंगे से मिलाया क्योंकि हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा ही है। फिर है अशोक चक्र। अशोक चक्र को हमने किससे मिलाया? नीला रंग से, क्योंकि अशोक चक्र में नीला रंग होता है। फिर है हरा रंग, तो हरा रंग किसका प्रतीक है? ऊर्जा और समृद्धि का प्रतीक है, तो हरा रंग हमने मिला दिया ऊर्जा और समृद्धि से। फिर है खादी, तो खादी क्या है? खादी एक तरह का कपड़ा है, तो हमने कपड़े से मैच कर दिया। फिर है तिल्लियाँ, तो तिल्लियाँ कितनी होती है? हमने पढ़ा था अशोक चक्र में कितनी तिल्लियाँ हैं? चौबीस है, तो हमने चौबीस से मिला दिया। ये जो पूरा वर्क मैंने अभी आपको इस वीडियो में समझाया है, चाहे वो शब्दार्थ हो, फिलिंग द ब्लैंक्स हो, सही गलत हो, या फिर tick the answer question answers हो, या फिर मैच द फॉलोइंग हो, ये सारा वर्क आप लोगों को अपने बुक में और नोटबुक में कंप्लीट करना है और साथ ही साथ इसको लर्न भी करना है। ठीक है, अगर इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम हो, ये जो पार्ट नौ है हमारा, अगर इससे रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे हिंदी की लाइव क्लास में पूछ सकते हैं। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप लोग एटलीस्ट वर्क कंप्लीट करके रखिएगा और उसको लर्न करके रखिएगा। मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.